हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस YouTube channel WiFi Gyan में। और आइए बात करते हैं आज के सभी मुख्य समाचार today breaking news India news headlines news के इस अपडेट वीडियो में जानेंगे आज बहुत ही इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण खबरों को हमारे केंद्र सरकार ने जारी किया है। दोस्तों बता दें कि अब से हमारे भारत की सरकार ने इन सभी राज्यों में सख्त Lockdown का ऐलान कर दिया है, लेकिन इसके साथ ही हमारे भारत की सरकार ने ऐसे कई राज्य है जहां पर Lockdown खत्म करने का ऐलान भी कर दिया है। तो आइए जानते हैं कि आखिरकार हमारी केंद्र सरकार ने कहां कहां पर Lockdown आगे बढ़ाने का ऐलान किया है और इसके अलावा किन राज्य में Lockdown को पूरी तरह से खत्म करने का ऐलान किया है, इसके बारे में जानेंगे पूरी बड़ी खबर विस्तार से। और इसके अलावा हमारे केंद्र सरकार ने Lockdown के माहौल में सभी गरीब किसानों के खाते में 8वीं किस्त देने का फैसला कर लिया है, इसको भी जानेंगे पूरी बड़ी खबर विस्तार से। और इसके अलावा आज के इस बड़ी खबर में यूपी बोर्ड के एग्जाम को लेकर के बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है, इसको भी जानेंगे। और इसके अलावा आज के इस खबर में मौसम समाचार भी जानेंगे। इसके अलावा और भी बड़ी बड़ी खबरों को जारी किया गया है, तो चलिए सभी जानकारी को विस्तार से देख लेते हैं। बिल्कुल ध्यान से बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में और एकदम पूरा लास्ट तक देखते रहिएगा, है ना। चलिए सीधे बात करते हैं बड़ी खबर की, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल घंटे को दबा करके हमारे वीडियोस की नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा, जिससे कि हम कोई भी latest big breaking news update की जानकारी अपलोड करते हैं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फोन पर मिल पाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना समय गंवाए चलता हूं आपको आज की पहली बड़ी खबर की तरफ। तो फ्रेंड्स बता दें आपको कि हमारे भारत की सरकार ने हमारे देश के कई राज्यों में आज से बहुत ही ज्यादा सख्ती बरतने का ऐलान शुरू कर दिया है। और ऐसे हमारे भारत में कई राज्य हैं जहां पर हमारे भारत की सरकार ने आज से Lockdown खत्म करने का भी ऐलान कर दिया है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हमारे भारत की सरकार ने कहां कहां पर ज्यादा सख्ती बरतने का ऐलान किया है। तो फ्रेंड्स बता दें आपको कि हमारे देश के कई राज्य में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए अब धीरे धीरे Lockdown आगे बढ़ाया जा रहा है। और ऐसे में हमारे भारत की सरकार ने देश के लगभग 20 राज्य में Lockdown को आगे बढ़ा दिया है। और हमारे भारत में ऐसे कई राज्य हैं जहां पर कोरोना के संक्रमितों की संख्या बहुत ही ज्यादा कम होने लगी है। और इन्हीं को देखते हुए हमारे केंद्र सरकार ने जहां जहां पर ज्यादा कोरोना के संक्रमितों की संख्या कम हो रही है वहां वहां पर हमारे भारत की सरकार ने Lockdown खत्म करने का फैसला कर लिया है। तो फ्रेंड्स ऐसे में अगर आप मुंबई, राजस्थान और दिल्ली इन सभी राज्यों से आते हैं तो यहाँ पर हमारे भारत की सरकार ने 31 मई 2021 तक सख्त Lockdown का ऐलान कर दिया है। और दोस्तों इतना ही नहीं बल्कि आपके इन सभी राज्य में सख्त Lockdown लागू तो किया गया है, लेकिन इसके अलावा इन राज्यों में 144 धारा और साथ ही साथ सख्त कर्फ्यू भी लागू कर दिया गया है। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप 3 राज्यों से आते हैं यानी कि राजस्थान, मुंबई और अगर आप दिल्ली राज्य से आते हैं तो यहाँ पर हमारे केंद्र सरकार ने Lockdown को आगे बढ़ा करके 31 मई 2021 तक कर दिया है। लेकिन दोस्तों अगर आप यूपी, बिहार, छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, केरल इन राज्यों से आते हैं तो यहाँ पर आपके कोरोना के संक्रमितों की संख्या कम हो रही है। और इन्हीं सभी को देखते हुए हमारे केंद्र सरकार ने इन 5 राज्यों में थोड़ी आपकी सख्ती कम बरतने का ऐलान किया है। तो ऐसे में आप जान लीजिए कि हमारे दिल्ली, मुंबई, राजस्थान इन राज्यों में आपके 31 मई 2021 तक सख्त Lockdown का ऐलान किया गया है। लेकिन इसी बीच हमारे भारत में 5 राज्य ऐसे हैं यानी कि अगर आप छत्तीसगढ़, तमिलनाडु, चेन्नई, यूपी, बिहार इन राज्यों से आते हैं तो यहाँ पर हमारे भारत की सरकार ने Lockdown को पूरी तरह से नहीं बल्कि यहाँ पर थोड़ी आपकी कम सख्ती बरतने का ऐलान किया है।
तो ऐसे में आप किस राज्य से आते हैं, अपने राज्य की जानकारी हमें इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता दीजिएगा, ताकि आपके राज्य की कोई भी Lockdown या कोरोना की छोटी या बड़ी खबर आएगी तो सबसे पहले मैं अपने WiFi Gyan चैनल पर आपको जाहिर कर दूंगा। और चलिए इसी के साथ अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। दोस्तों बता दें कि यूपी बोर्ड एग्जाम को लेकर के बहुत ही बड़ी खबर निकल कर आ रही है। अगर दोस्तों आप भी यूपी बोर्ड के छात्र हैं या आपके परिवार में कोई भी 10वीं और 12वीं के यूपी बोर्ड का छात्र है तो उन सभी को यह खबर जानना बेहद ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि हमारे यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी ने यूपी बोर्ड के एग्जाम को लेकर के आज बहुत ही बड़ा ऐलान कर दिया है। तो फ्रेंड्स दरअसल बात कुछ ही बना कि हमारे कोरोना की महामारी को देखते हुए हमारे यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी ने हमारे यूपी बोर्ड के एग्जाम को स्थगित कर दिया था। लेकिन ऐसे में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अभी अभी हमारे यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर ट्वीट करके यह जानकारी दे दिया है कि आने वाले अगले महीने 5 जून 2021 से आपके यूपी बोर्ड का एग्जाम शुरू हो जाएगा और इसकी सूचना हमारे यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर ट्वीट कर दिया है। तो ऐसे में अगर आपके परिवार में या आप खुद भी यूपी बोर्ड के छात्र हैं तो ऐसे में आप घर पर तैयारी करते रहें, क्योंकि हमारे यूपी के सीएम आदित्यनाथ योगी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर पर ट्वीट करके यह पूरी जानकारी दे दिया है कि आने वाले 5 जून 2021 से हमारे यूपी बोर्ड का एग्जाम पूरी तरह से शुरू हो जाएगा। और चलिए अब इसी के साथ अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। दोस्तों बता दें कि पीएम किसान की 8वीं किस्त को लेकर के बड़ी खबर, इस तारीख को प्रधानमंत्री मोदी करेंगे ऐलान। जी हां दोस्तों, दरअसल हमारे मोदी सरकार ने सभी गरीब किसानों के लिए बहुत ही अच्छी खबर जारी कर दिया है। अगर दोस्तों आपको भी पीएम किसान योजना का लाभ मिलता है तो 14 मई 2021 से हमारे भारत के सरकार की तरफ से आपके सीधे bank खाते में पीएम किसान योजना की 8वीं किस्त का पैसा भेज दिया जाएगा। तो ये बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है उन सभी लोगों के लिए जिनके bank खाते में अभी तक 8वीं किस्त का पैसा नहीं आया है, क्योंकि हमारे भारत की सरकार prime minister Modi government of India 14 मई 2021 को सभी किसानों से बात करेंगे। और दोस्तों 14 मई 2021 को किसानों के साथ मीटिंग करने के बाद हमारे भारत की सरकार ने सभी गरीब किसानों के खाते में पूरा का पूरा 8वीं किस्त का पैसा भेजने का फैसला कर लिया है। तो ऐसे में आप हमें नीचे कमेंट करके इतना जरूर बता दीजिएगा कि आपको पीएम किसान योजना की 8वीं किस्त का पैसा मिला है कि नहीं मिला है। अगर दोस्तों आपको पीएम किसान योजना की 8वीं किस्त का पैसा अगर आपके bank खाते में नहीं मिला है या मिला है तो आप यस या नो में जवाब जरूर दे दीजिएगा। और इसी के साथ अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। दोस्तों बता दें कि हमारे इंडिया में गूगल पे ने अपने यूजर्स के लिए लेकर आया सबसे बड़ी खुशखबरी। अब से आप अमेरिका से भारत और सिंगापुर अपने गूगल पे से पैसे को ट्रांसफर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बता दें आपको कि हमारे केंद्र सरकार की तरफ से बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है, क्योंकि हमारे गूगल पे ने आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर जारी कर दिया है। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता देना चाहता हूं कि यह खुशखबरी उन लोगों के लिए ज्यादा है जो ज्यादा देश विदेश का यात्रा करते हैं, क्योंकि हमारे भारत की सरकार ने आपके लिए कुछ ऐसी नई व्यवस्था लेकर आई है। अगर आप भी गूगल पे का ज्यादा यूज करते हैं तो अब से आप अपने गूगल पे की मदद से आप भारत या अमेरिका या सिंगापुर कहीं पर भी पैसे आसानी से भेज सकते हैं। और इसी के साथ अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। दोस्तों बता दें कि एसबीआई ने अपने ग्राहकों के लिए लेकर आया सबसे बड़ी खुशखबरी।
अगर आपका भी दोस्तों स्टेट bank ऑफ इंडिया में खाता है और अगर आप नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर निकल कर आ रही है, क्योंकि हमारे देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने आपके लिए बहुत ही नई सर्विस लेकर आई है। अगर दोस्तों आप भी नेट बैंकिंग का इस्तेमाल करते हैं तो अब से आप घर बैठे बैठे अपने नेट बैंकिंग का सारा कामकाज कर सकते हैं, क्योंकि हमारे देश के सबसे बड़े bank State Bank of India ने अब से आपके कोरोना की महामारी को देखते हुए बहुत ही नई व्यवस्था लेकर आ गई है। और दोस्तों अगर आपका या आपके परिवार में किसी का भी SBI का ATM card है तो अपने पिन को आप घर पर ही जनरेट कर सकते हैं। इसके लिए कहीं भी आपको जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बस आपको थोड़ा सा काम करना होगा। अगर दोस्तों आपके पास एक स्मार्टफोन है, जाहिर सी बात है कि आजकल के जमाने में हर एक व्यक्ति के पास स्मार्टफोन तो होता ही है, राइट। तो फ्रेंड्स अगर आपके पास इस समय स्मार्टफोन है तो अपने आप स्मार्टफोन की मदद से अपने ATM का पिन जनरेट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी खबर आपका यह है दोस्तों कि इसके लिए आपको कहीं पर भी 1 रुपये देने की जरूरत नहीं पड़ेगी और ना ही कहीं पर भी आपको जाना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर जाना होगा, जैसा कि आपके सामने स्क्रीन पर वेबसाइट लिखा हुआ है www.onlinesbi.com। और दोस्तों जैसे ही आप इस वेबसाइट पर जाएंगे तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन खुल जाएंगे और इसमें साफ साफ आपको लिखा जाएगा और आपको SMS के माध्यम से जानकारी प्राप्त हो जाएगी कि आपको अपने ATM pin को कैसे जनरेट करना है। अगर आपका bank खाता अगर आपके मोबाइल से लिंक है तो आपको उसी मोबाइल नंबर पर, यानी कि जो आपके bank से आपका मोबाइल नंबर लिंक है उस पर सारी जानकारी भेज दी जाएगी कि आपको अपने ATM pin को कैसे जनरेट करना है। और चलिए इसी के साथ अब अगली बड़ी खबर की बात करते हैं। दोस्तों बता दें कि हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग IMD ने हमारे मौसम को लेकर के आज बहुत ही बड़ा अलर्ट जारी कर दिया है। अगर दोस्तों आप इन सभी राज्यों से आते हैं तो फिर हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने हमारे मौसम को आज से लेकर के और आपके 15 मई 2021 तक बिल्कुल भी अलर्ट और चेतावनी रहने की संभावना जताई है। तो फ्रेंड्स अगर आप भी केरल, तमिलनाडु, पंजाब, राजस्थान, गुजरात और यूपी, बिहार इन राज्यों से आते हैं तो आपको अगले 15 मई 2021 तक हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग यानी कि इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने आपको अलर्ट जारी कर दिया है। और इसके अलावा दोस्तों हमारे दिल्ली NCR में भी हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने आपको अगले 24 घंटों के लिए अलर्ट जारी कर दिया है। तो फ्रेंड्स ऐसे में अगर आप चाहे किसी भी राज्य से आते हैं तो मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप 15 मई 2021 तक अलर्ट रहिएगा, क्योंकि हमारे भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने आपको 15 मई 2021 तक बिल्कुल भी अलर्ट जारी कर दिया है। तो बस आज आपको इन्हीं सभी महत्वपूर्ण खबरों के बारे में latest big breaking news update की जानकारी देनी थी। उम्मीद करता हूं कि जानकारी पसंद आई होगी। तो इन्हीं सभी महत्वपूर्ण खबरों के साथ आज का यह मुख्य समाचार today breaking news यहीं पर फिनिश होता है। मिलते हैं एक और today breaking news की अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, see you in the next video.